सवाल यह कि यह जो रुपए की मजबूती है टिकाऊ कितनी इस पर बात करते हैं इंजिल कमॉड़िटीज के अनुछ गुपता माय सा जोड़ चुके हैं अनुछ बताइए कि क्या यह जो तेजी है मजबूती है लगाता दूसरे ट्रेडिंग सेशन रुपए में यह जारी रह इसका रेक्शन हमने एक्टुटी मार्केट पर देखा है जो कि मार्केट पॉंसरे फ्लोग हुआ इंजियन रुपी यह जार एप्लिशेट होके बंद हुआ साथ में युएस का डॉनर गिरावट में देखा है उसका तर्थी हां पर आते हो इस आईडिया है तो मुझे लग पर देखा सकता है जो है जो है वह जो सकता है एक और दो दिन और अप्रिसीएशन दिखेगा मुझे बताइए अमेरिका में कुछ ऐहम डेटा आने वाले हैं आज का दिन काफी इंपार्टन्ट है वहां के एकनॉमिक डेटा के लियाद से क्या लगता है रुपै पीर क्या को लिए ले मंज़े लगता है कि मार्के फोड़ा सा इक रेंजमाउड रहेंगे जो यहां आधा देखाई देखाई देगा। आनुज हम डॉलर डॉलर यहां पर बात कर रहे हैं लेकिन आपको नहीं लगता कि यह जो रफ्तार रुपए में एक तरह से कह सकते हैं कि जान लोटी है, इसके पीछे घरेलू, न्यूस भी यहां पर जिम्मेदार है साटरडे को, यहां पर जो प्रधानमंत्री की तरफ से आर रोल है, क्या एक्सपेक्ट किया जाए घरेलू फरंट पर? समिक्षा है, वो यहां पर जिम्मेदार को मिले, तो मुझे लगता कि इसके आपको इस महीने के अन तक आने वाले कुछ हफ्तों में 75 का स्थर चूता दिख रहा है, उसमें वक्त है अभी? जो इंडियन रुपीस का ट्रेंट है, वो डेप्रिशेशन की तरफ है, आला कि कुछ कूल डाउन हमने देखा है, तो इसका मदब ही नहीं है कि आगे इंडियन रुपीस देप्रिशेट होगा, तो रुप्या डेप्रिशेट करेगा, लेकिन छोटी अबधी में USD INR बेच कर चले, 71, 50 और 71, ये एक strong support फिलहाल दिखाई दे रहा है, और रुप्या इस दाइरे को नीचे तोड़ता हुआ, नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन लंबी अबधी के लिए yes, 75 के दरवाजे, 74 और 75 के दरवाजे अभी भी खुले है, चली ये तो बात हो गई रुपे के, अभी अगता चूकती चली जा रही है, साड़े 3 साल के लोज पर है, निवेशकों का कहीं भी रुझान इन में दिखाई नहीं दे रहा है, बड़े mix अंकेत हैं बुलियन के लिए, इन तीनों factors को जोड़ते हुए अनुझ, सोने चान्दी में क्या किया जाए? इस बार, ETF में definitely कुछ गिरावट है, बट अगर हम Central Bank की बाइंग देखे हैं, तो वो हमने पिछले 2 महीनों में बड़की देखी है, तो इस बार अगर हम देखे हैं, तो जो गोल्ड का रुझान है, वो ETF से हटका साथन अगर देखे हैं, तो फिजिकल गोल्ड की तरब आता ह हम देखे हैं, तो गोल्ड की स्पीड उपनी स्पीड के नहीं बड़ी कितना में expect कर रहे हैं, बट जो मोमेंटम आ रहा है धीरे धीरे, आज भी हम देखे हैं, तो गोल्ड अभी थोड़ा सब्स्टेनेबल रेंज में है, जहां पर अभी भी बाइंग शेट कर पकते हैं, हम मेरा है मालना है कि 70-80% वो news भी हां discount होते ही दिखाई जेगी, तो major factor रहेगा, वो चाइना और US का trade war रहेगा, तो Sona यहां angel commodities के तरफ से sell नहीं, खरदारी की recommendation है, और वो यहां पर 3600 का target recommend कर रहे हैं, मुझे यह बताइए कि अब यहां से चांदी में किस प्रकार का move होगा, क्योंकि base metals में भी कुछ recovery देखी है, न्यूस के तरज पर, Sona का भी तो support मिलना चाहिए? कि एक positive territory में धीर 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 आता हुआ दिख रहा है, अगर अगर पंडामेंटली भी जाए तो मुझे लगता है, गोल्ड का, जो अगर गोल्ड के भाव उपाय हैंगे धीर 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 तो silver भी आप पॉसितिव धीर में उपर आती भी दिखाई देगी, silver भी हमें लगता कि कल की closing negative territory में हुई, लेकिन आज जैसे ही बाजार खुला, खासी recovery यहां देखने को मिली है, लेकिन अनुज, जो सबसे बड़ी बात सामने निकल कर आई है, पहले IEA नहीं, International Energy Agency नहीं तुशले महीने कहा, कि supply squeeze के लिए आप तयार रहिए, बाकलेज, BNP पारेबा, सब ने विकाशील देश हैं, emerging markets चुने हम कहते हैं, वहाँ demand घड सकती है, क्या अब यहां से demand का role या demand का दबाव जादा दिखेगा, क्या हो अब कच्छे तिल में रणनीती? अब करूड अगर देखें तो पिछले दो दिन में करेक्शन आती भी देखी है, एक resistance लेवल जो कि हम expect कर रहे थे, तो करीवन 70 डॉलर और ब्रेंट करीवन 80 डॉलर से market नीचा है, profit booking लेवल से आती भी देखी है, मगर अगर हम देखें तो हमें लगता है कि जो supply side रहेगा, अब थोड़ा सा अपना clear नहीं ज़ेगा, अला कि जो demand side है, मुझे लगता है कि आगे बढ़ सकता है, क्योंकि अगर हम US की तरफ देखें तो आपर winter season भी है, वो आपर रहेगा, और हो सकता है कि आगे अगर trade वो सुझता है, तो again जो demand scenario है, वो यहाँ पर आता हो दिखाई द करेंगा, तो trend की according भी चलें, तो buy on dips की strategy, हमें लगता ही क्रूड में देखने को मिलेगा, तो क्या मौझूदा स्थरो पर आप entry करेंगे MCX पर, अभी मैं 49.35 क्या सपास के levels देख रहे हूं, अजी कि बिलकुल मुझे लगता है कि अगर यहाँ से बहाव 10 से 20 पर गिरते हैं सब्सक्राइब करेंगे, हमें लगता है कि अगें 5000 तक के level यहाँ देखने को मिलेंगे, 5000 तक का level दिखेगा, मौझूदा level से थोड़ी dip आती है, तब वहाँ पर entry लेनी चाहिए, metals पे भी focus करते हैं क्योंकि यहाँ पर कुछ recovery का mode दिखा, कल zinc बहुत तेज गिरावट लेकर दूसरे सर्थर में बंद हुआ था MCX के, लेकिन आज opening सारे metals की उपर हुई है, captain of the team copper आदे परसेंट उपर है, और तक्रीबर हम देख रहे हैं, यहाँ पर 30, 65 पैसे की मस्बूती aluminium LED दिखाता हुआ, यानि एक चौथाई से आधे परसेंट तक यह सभी move दिखा रहे है, इस पर आप अनुज भरोसा करके चलेंगे, कोई खास favorite metal जिसमें कोई रणनीती बन सकती है, आज मुनाफे की? मुझे लगता है कि copper एक रहेगा, जहाँ पर हम buy initiate कर सकते हैं, और साथ में अगर हम nickel की तरफ देखे हैं, जहाँ पर 900 के उपर के level आते हुँ देखे हैं, तो मुझे रखता है कि nickel के अंदर भी buy initiate कर सकते हैं, stop loss अग्बे कर रहेगा, और target करीबन 930 रुपे तक देखने को मुझे बताए कि क्या ये zinc में जितनी मजबूती थी, आनी थी, क्या वो आ गई है, वो fizzle out हो गया है, क्योंकि steel की story तो बहुत जादा काम करती दिखनी रहे एक range में फसकर रहे हैं, और खास्तोर से चीन की तरफ से जो ऐलान निकल कर आए हैं, क्या ये stainless steel के ingredients की story, zinc, lead, nickel की story थोड़ी, थोड़ी fizzle out हो देख रही है? आप अभी accumulation में comfortable हैं, या आप चाइना के move को थोड़ा देखना चाहेंगे की winter में उनका क्या यहां से क्या रणनीती रहती है? अदि कि मुझे लगता है कि aluminium as compare थोड़ा positive रहेगा, तो aluminium के नदर हमें लगता है कि buying side में trade लिया जा सकता है, अगर हम देखे तो worldwide भी क्या trade war के अलावा ऐसे और factors है, जिन पर focus करने की जरुवत है, यह साल आप अंत कैसा होता देख रहे हैं metals के लिए, अब जो एक तिमाही बची है? तो मुझे लगता है कि inventory is बहुत important रहेंगी, जो कि base metal को आगे direction provide करेंगी, क्योंकि हम देखे तो जो year ending होती है, तो वहाँ पर जो है, जो भी companies होती है, जो भी hedge funds होती होती है, अपनी position को liquidate करते हैं, तो वहाँ depend करेगा कि वह कितना अपना quantity, अपनी inventory को maintain रखे चलते हैं next year क के लिए, तो मुझे लगता है कि वो एक important sector रहेगा, और साथ में demand definitely trade war अगर सुलचती है, तो वहाँ पर किसी demand निकल कर आती है, जो कि base metal को support करेगी, तो मुझे लगता है कि ये sector ज्यादा important रहेगा, और मुझे लगता है कि हमने पूरे January से लेकर अगर हम देखें, तो market काफ आती दिख रही है आपको, जी बिलकुल अगर देखें तो Indian market के अंदर, NCDX के अंदर या फिजिकर मार्केट की बात करें, तो हाँ अप सप्लाइज बढ़ती हुदी, crop अच्छी है, acreage बढ़ा है, तो मुझे लगता है कि soya bean के अंदर भाव कुछ अंदर में की तरफ देख दिख्वाली कर सकते हैं, बगर अगर long term trading लेनी है, तो 3150 के लेवल्स मिलते हैं, तो current rates 1500 रुपे, तो selling activity कर सकते हैं, बगर positional तोर पर अगर लेना है, तो 3150 के अंदर भाव रहेंगी जहां से again buying accumulate की जा सकते हैं अब अगर वो accumulation की जो आप बात कर रहें, क्या यह इससे भी affected है कि यहां पर सरकार ने तीन योजनाय जो निकाली है अनाज की खरदारी के लिए, उसमें private players हैं, वो यहां पर oil seeds की खरदारी करेंगे, आगे जाते हुए कि यह जो scheme है, इसका फाइदा आपको मिलता दिख रहा कि खरदारी करते हैं, तो भाव उपर आते हुए दिखाई देंगे, अगर तिलन की खरदारी अगर private market में होती है, तो definitely एक support मिलता हुए दिखाई देगा और भाव उपर की तरह आते हुए दिखाई देगे, अगर मुझे अब यह बताईए कि मसालिपक पर फोकस करेंगे, ह अब यह मजबूती दिखा रही है, क्या यह मजबूती टिकाऊ है, आपको क्या लगता है, पांच महीने के लो लेवल से जो रिकावरी आई है, इस इट एर तो स्टेए? अब यह बताई है, इस बाइचे अब यह बताई है, यह बहुती तो आप इतने ही कॉंफिडेंट है, क्योंकि यह भी कमॉडिटी है, एक्स्पोर्ट डिमांड के दम पर बहुत तेजी से भागिए, क्या अभी और वी रूम है, इस चड़ने का क्योंकि अभी तो आदे पर अब जीरा मुझे लगता है कि यहाँ पर हो सकता है कि थोड़ा एक्यूमुलेट हो, और हो सकता है कि भाव यहाँ पर कुछ कॉफिट बुकिंग देखने को मिले, हाला कि ट्रेंट भी इसका पॉसिव है, बट करेंट लेवर से बाइंग मुझे लगता है कि नहीं करनी की है, अबी जो अक्टूबर कॉंट्रक्ट है, उननीज़ार नौसो अस्टी के राउंड चल रहा है, भाव अगर थोड़े करेक्ट होते हैं, उननीज़ार नौसो अस्टा पकॉस करिया नुच, हमने चने को देखा है कि चार हजार के पास यह अपने लेविल को होल्ड करने की सपोर्ट मिलेगा, जो सरकार की नहीं नीतियां आ रही है, किसानों को भुकतान करने की डिरेक्ट ली, उसको कितना सपोर्ट आपको मिलता देख रहा है, अबी चना मुझे लगता है कि अगर हम देखें तो पिछले तीन दिनों में, अगर हम पिछले एक हफते की बात करें, तो नीचे में 3850 से bounce back होगा, करीबन 41 से के level दिखा शुका है, मुझे लगता है कि यहां पर थोड़ा सा market consolidated हो सकता है, मगर जो trend पकड़ा है lower level से, वो हमें लगता है कि positive रहेगा, चने कंदर हमें लगता है कि एकर trading point of view से किसी को trade लेना है, तो buy करके चलें, 4-1, 4-1, 4-1, 4- यह range में लगता है कि यहां पर हो सकती है, और कैस्टर के बारे में जड़ा बताईए, च्याली सो के करीब उपरीस तरों से आज सोड़ा profit booking हावी है, क्या यह खरदारी का सही समय होगा, क्योंकि आपके जैसे कई analyst है जो यहां पर 5000 के level का दावा कर रहे है, देखिए, पांच क्रॉप आने वाली है, उसकी वज़े से भाव कुछ यहां पर गिरावट की दर्फ देखने को मिले है, तो जब अराइवल्स पूरी होगी, तो अगें भाव उपर जाते हो दिखाए देखिए, जो की भाव को सपोर्ट करेंगे, हमें लगता है कि जो करेंट भाव चल रहे ह जीरा में आज थोड़ा फोकस करके चड़े, सोयबीन में बिक्वाली बनती है, लेकिन अक्यूमिलेशन के लिए मद्यमवदी के लिहाज से साड़े इकती सो के पास एक स्ट्रॉंग सुपोर्ट है, अनुछ शुक्रिया हमारे साथ जुढने के लिए और पूरे कमोडिटी बाजार पर करेंसी पर अपनी राय आज हमारे दर्शकों के सामने रखने के लिए, तो कमोड़ी राउंड अप में इतना ही मुझे दीजिए अजासत, लेकिन बने रहीएगा CNBC आवास के साथ, क्यों? क्योंकि आगे हम आपके लिए पेश करेंगे Futures Express, नमस्कार.